नमस्कार, मैं डॉक्टर जितेंद्र कुमार इस वीडियो में gamete formation due to non disjunction के बारे में विस्तार से चर्चा करूँगा। इसको समझना काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में काफी सवाल पूछे जाते हैं। तो पहले देखते हैं कि डिसजंक्शन क्या है, तब नॉन डिसजंक्शन के बारे में बात करेंगे। डिसजंक्शन एक नॉर्मल प्रोसेस है जो कि गैमेट फॉर्मेशन के दौरान सेल्स में होता है। तो गैमेट फॉर्मेशन के दौरान क्या होता है कि पहला जो मियोसिस फर्स्ट स्टेप है उसमें होमोलोगस क्रोमोसोम्स का सेपरेशन होता है और मियोसिस सेकेंड में क्रोमेटिड का सेपरेशन होता है और होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन और क्रोमेटिड का सेपरेशन अलाउ करता है कि टू एन से four N haploid cell gamete cell बने। लेकिन अगर नॉन डिसजंक्शन होता है तो हम देखते हैं कि क्या डिफरेंट गैमेट बनते हैं। तो नॉन डिसजंक्शन या तो मियोसिस फर्स्ट में हो सकता है, अगर मियोसिस फर्स्ट में अगर होगा तो उसका होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट अच्छी तरीके से नहीं हो। अगर मियोसिस सेकेंड में होता है तो सिस्टर क्रोमेटिड्स का सेपरेशन अच्छी तरीके से नहीं हो। तो पहले हम लोग होमोलोगस क्रोमोसोम्स के नॉन डिसजंक्शन के बारे में देखते हैं। तो ये किस प्रोसेस में होता है? मियोसिस फर्स्ट में होता है। तो यहाँ हम देखते हैं कि अगर नॉन डिसजंक्शन हुआ, इसके वजह से सारे जो क्रोमोसोम नॉन डिसजंक्शन वाले एक ही सेल्स में चले गए, जबकि दूसरे सेल्स में वो नहीं जा सके। इसके वजह से हुआ क्या कि अगर फिर इनका क्रोमेटिड का सेपरेशन हुआ तो दोनों में एक एक संख्या बढ़ गई, और जिसको हम लोग बोल सकते हैं N plus one, N plus one. और जबकि इसमें वो क्रोमोसोम्स नहीं मौजूद थे तो उनका क्रोमेटिड का सेपरेशन नहीं हुआ और दोनों में एक एक संख्या एन माइनस वन कम गई, N minus one, N minus one. तो अगर नॉन डिसजंक्शन जो कि मियोसिस फर्स्ट में होता है तो आपको कैसे गैमेट बनेंगे? दो गैमेट एन प्लस वन और दो गैमेट एन माइनस वन बनेंगे। अब एक दूसरा प्रोसेस है, जबकि नॉन डिसजंक्शन आपका सिस्टर क्रोमेटिड का हो और जो कि मियोसिस सेकेंड में होता है, एनाफेज, एनाफेज और मियोसिस सेकेंड में होता है। देखिए यहाँ इस सेल्स में बिल्कुल क्रोमोसोम्स का सेपरेशन अच्छी तरीके से दोनों में हुआ है, जबकि इस सेल्स में आप पा रहे हैं कि क्रोमेटिड का सेपरेशन नहीं हो पा रहा है, जिसको हम लोग नॉन डिसजंक्शन और मियोसिस सेकेंड का नॉन डिसजंक्शन सिस्टर क्रोमेटिड्स का के नाम से जानते हैं। तो इसमें हम पाते क्या है कि अगर इनका सेपरेशन नहीं हुआ तो सारे एक ही में चले गए तो अल्टीमेटली क्या हो गया कि क्रोमेटिड की संख्या बढ़ गई और तो क्रोमोजोम्स की संख्या एन प्लस वन हुआ, जबकि इसमें एन माइनस वन, क्योंकि इसके क्रोमोजोम्स इसमें चले गए। बाकी जो दोनों में है, आप पाएँगे कहने का मतलब बिल्कुल सही तरीके से हुआ है तो एन एन। तो हमने सीखा क्या? हमने सीखा क्या कि अगर नॉर्मल सेल्स में क्रोमोजोम्स का सेपरेशन और क्रोमेटिड का सेपरेशन सही तरीके से होता है तो एक सेल से चार गैमिट बनते हैं और चारों गैमिट का जो संख्या है एन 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 होता है, बिल्कुल बराबर। लेकिन अगर नॉन Disjunction हो और मियोसिस फ़र्स्ट में हो, मतलब होमोलोगस क्रोमोजोम सेपरेट नहीं हो, तो N plus one, N plus one, दो एन प्लस वन गैमिट बनते हैं और दो एन माइनस वन गैमिट बनते हैं। दूसरी चीज है, अगर सिस्टर क्रोमेटिड में हुआ तो दो एक दो जो सेल है नॉर्मल बने एन एन, जबकि एक सेल एन प्लस वन और एन माइनस वन बनते हैं। काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है। अगर आप इस वीडियो को लाइक करते हैं तो दोस्तों से शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। आपका कमेंट हमें नए वीडियो बनाने के लिए इनकरेज करता है। Thank you.